नए इलेक्ट्रिक स्कूटरों का आगमन बढ़ रहा है और कई ईवी किफ़ायती कीमतों पर पेश की जा रही है, जिसमें हमारे घरेलू स्टार्टअप ब्रांड उपभोक्ताओं को आकर्षित करने के लिए नए प्रयास कर रहे हैं। अब एक नया ब्रांड जितेंद्र ईवी ने tech Primo transparent electric scooter launch किया है। नासिक स्थित इलेक्ट्रिक दोपहिया निर्माता जितेंद्र ईवी ने उनासी हजार नौ सौ निन्यानवे एक्स शोरूम कीमत पर प्राइमो इलेक्ट्रिक स्कूटर को पेश किया है। लॉन्च के समय नया जितेंद्र ईवी प्राइमो को पारदर्शी ग्लास बॉडीवर्क के साथ पेश किया गया है, जो अपनी तरह का पहला स्कूटर है। हालाँकि कंपनी का कहना है कि वह अभी इस तरह के बॉडीवर्क का उत्पादन शुरू नहीं करेगी। फिलहाल प्राइमो चार रंगों ब्लैक, सिल्वर, रेड और व्हाइट में उपलब्ध होगा। यह अपने सेगमेंट में काइनेटिक ग्रीन जुलू से मुकाबला करेगा। इस नए स्कूटर के फीचर्स पर नजर डालें तो प्राइमो में इकोनॉमी, हाई स्पीड और बूस्ट नाम से तीन राइडिंग मोड है। यह digital instrument console, LED lamp, USB charging port, side stand indicator, thermal propagation alert और रिवर्स असिस्ट जैसे फीचर्स के साथ आता है। साथ ही इस इलेक्ट्रिक स्कूटर में नब्बे बटा नब्बे सेक्शन के 10 इंच के ट्यूबलेस टायर हैं। ब्रेकिंग की बात करें तो इसके रियर में ड्रम ब्रेक सेटअप और फ्रंट में डिस्क ब्रेक है। बैटरी की बात करें तो जितेंद्र ईवी प्राइमो में साठ वी छब्बीस आ बैटरी पैक है, जो सिंगल चार्ज पर पैंसठ किलोमीटर की रेंज देता है। कंपनी का दावा है कि यह मॉडल सात डिग्री ग्रेडियंट क्षमता के साथ बावन किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड तक पहुँच सकता है। ई स्कूटर में स्प्रिंग कॉइल के साथ टेलीस्कोपिक फॉक्स और हाइड्रोलिक फॉक्स है। हालाँकि प्राइमो वर्तमान में केवल एक वेरिएंट में उपलब्ध है। कंपनी का कहना है कि वह आने वाले वर्षों में प्राइमो एस को 90 किलोमीटर की रेंज और प्राइमो प्लस को 130 किलोमीटर की रेंज के साथ पेश करेगी। Jitendra EV company Primo electric scooter पर तीन साल की वाहन वारंटी दे रही है। इसकी बैटरी दो साल की वारंटी के साथ एक साल की अतिरिक्त वारंटी के साथ आती है। प्राइमो ई स्कूटर सेगमेंट में नए लॉन्च किए गए काइनेटिक ग्रीन जुलू का प्रतिद्वंद्वी है। इलेक्ट्रिक वाहनों की बढ़ती मांग ने कंपनी को एक किफ़ायती प्रोडक्ट लाने के लिए प्रेरित किया है। इस नए इलेक्ट्रिक स्कूटर के।